चलिए शुरू करते हैं अध्याय 23 जो कि क्षेत्रीय राज्य पंजाब एवं मैसूर। इसमें हम देखेंगे कि पंजाब की तरफ से कौन थे, मैसूर के तरफ से कौन लड़े हैं और किस किस से लड़े हैं, कब हुआ है, डेट याद रखेंगे। पहला प्रश्न है कि महाराजा रंजीत सिंह के राज्य की राजधानी थी, क्या थी बता सकते हैं? बताइएगा। लाहौर, चूँकि ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अब चलिए इस पर थोड़े से डिटेल की बात करते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन देखिए दिया हुआ है कि शेर पंजाब के नाम से प्रसिद्ध कौन है? महाराजा रंजीत सिंह। ये जान गए। तो आपसे पूछेगा कि महाराजा रंजीत सिंह को किस नाम से प्रसिद्ध हैं? तो शेर पंजाब के नाम से प्रसिद्ध हैं। अब आगे बढ़ते हैं। महाराणा रंजीत सिंह ने सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी, मतलब सत्रह सौ निन्यानवे वर्ष में, मतलब सेवेंटीन नाइन्टी नाइन में लाहौर पर अधिकार कर लिया। कौन अधिकार कर लिया? महाराजा रंजीत सिंह अधिकार कर लिए। कब किए? सत्रह सौ निन्यानवे में। याद रखिएगा, महाराजा रंजीत सिंह को किस नाम से जाना जाता है? शेर पंजाब के नाम से जाना जाता है। ठीक है, उसे अपनी राजधानी बनाया। किसे राजधानी बनाया? तो लाहौर को बनाया। कौन बनाया? महाराजा रंजीत सिंह बनाए। कब बनाए? सत्रह सौ निन्यानवे में अधिकार कर लिए थे। अब देखिए, उन्होंने अठारह सौ दो ईस्वी में, मतलब अठारह सौ दो ईस्वी में क्या किए कि अठारह सौ दो ईस्वी में अमृतसर को भी क्या किए? भंगी मिसल से छीन लिए। किससे छीने? भंगी मिसल से छीन लिया। ठीक है, कौन छीन लिए? मतलब रंजीत सिंह क्या किए? छीन लिए। अब अठारह सौ दो में क्या किए? अमृतसर को भी छीन लिए। किससे छीने? भंगी मिसल से। क्लियर हो गए। इस प्रकार क्या हुआ? इस प्रकार पंजाब की राजनीतिक राजधानी कौन सा बन गया? लाहौर बन गया। अगर राजनीतिक क्षेत्र की अगर बात करेगा कि रंजीत सिंह जो थे पंजाब की जो राजनीतिक राजधानी अगर पूछे कि कहाँ बनाए थे, तो लाहौर को बताइएगा। क्लियर हो गया। और धार्मिक राजधानी अगर पूछे आपसे तो हम बताएंगे अमृतसर को। तो दोनों जो है दोनों ही उनके अधीन आ गए। कौन कौन? लाहौर और अमृतसर। याद हो गया ना? तो धार्मिक राजधानी अगर आपसे पूछेगा कि रंजीत सिंह का धार्मिक राजधानी कौन सा था, तो हम बताएंगे अमृतसर। अगर राजनीतिक राजधानी पूछे तो लाहौर। क्लियर। अब 12 अप्रैल 1801 को रंजीत सिंह ने महाराजा की उपाधि धारण की। देखिए, महाराजा उनका जो है आप पढ़े जैसे महाराजा रंजीत सिंह, ये पूरा नहीं था नाम, रंजीत सिंह थे हम जानते थे, लेकिन अगर पूछेगा कि महाराजा की उपाधि कब धारण किया रंजीत सिंह, तो हम बोलेंगे 12 अप्रैल 1801 को। क्लियर हो गए, कोई दिक्कत नहीं ना। तो अब सवाल जो बनेगा आपसे छूटेगा नहीं ना। चलिए थोड़ा फास्ट कर लेते हैं। शेर पंजाब के नाम से कौन जाने जाते हैं? महाराजा रंजीत सिंह। सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में किस पर अधिकार कर लिए? लाहौर पर अधिकार कर लिए। अब लाहौर को क्या बनाए? राजधानी बना दिए। उन्होंने अठारह सौ दो ईस्वी में किससे छीन लिया? तो अमृतसर को छीन लिया। किससे छीन लिया? भंगी मिसल से छीन लिया। कौन छीने? रंजीत सिंह छीन लिए।
अब ये पंजाब में थे महाराजा रंजीत सिंह जो है किससे संबंधित है? पंजाब क्षेत्र से। अब पंजाब में अगर बांटा गया है, दो राजधानी बनाए हैं, कौन कौन? तो राजनीतिक राजधानी अगर पूछे तो लाहौर को बनाए थे, धार्मिक राजधानी पूछे तो अमृतसर को बनाए थे। कौन बनाए थे? रंजीत सिंह बनाए थे। अब 12 अप्रैल 1801 में रंजीत सिंह ने कौन सी उपाधि धारण की? महाराजा की उपाधि धारण की। दूसरा प्रश्न देखेंगे, रंजीत सिंह के राज्य में सम्मिलित था, क्या सम्मिलित था बता सकते हैं? तो ऑप्शन नंबर डी जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे, क्योंकि श्रीनगर जो है सम्मिलित था। अब चलिए कैसे सम्मिलित था पढ़ते हैं। तो देखिए महाराजा रंजीत सिंह, महाराजा रंजीत सिंह का अगर डेट पूछे आपसे तो आगे डेट याद रखिए 1780 से अठारह सौ उनचालीस ईस्वी तक था। किनका? रंजीत सिंह का समय काल, ठीक है, अवधि। तो कब बताइएगा? 1780 से लेकर 1839 ईस्वी बता दीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं। तो महाराजा रंजीत सिंह सिखों के क्या थे? सुकर चकिया मिसल से संबंधित थे। देखिए उन्होंने मतलब रंजीत सिंह 1801 से अठारह सौ उनचालीस तक भारत के उत्तर पश्चिम भाग में स्थित सिख साम्राज्य का नेतृत्व किया। कौन से क्षेत्र में? उत्तर पश्चिम भाग में, ठीक है। किसका नेतृत्व किया? सिख साम्राज्य का नेतृत्व किया, मतलब सिख को चलाए। रंजीत सिंह ने विभिन्न सैन्य अभियानों एवं संधियों के माध्यम से सिख साम्राज्य का विस्तार किया। आपसे पूछेगा कैसे कि सैन्य शक्ति से जीते, ठीक है, और भी क्षेत्र को, और या नहीं तो संधियों से, मतलब दोनों से, सैन्य से भी कुछ जहाँ पे सैन्य की जरूरत पड़ी लड़ाई करके कब्जा करना, वहाँ पे लड़ाई किए, जहाँ पे संधियों से हो सके वहाँ पे किए, मतलब सिख साम्राज्य का विस्तार किए। कौन? रंजीत सिंह, ठीक है। इनके साम्राज्य के अंतर्गत, मतलब किनके अंतर्गत? रंजीत सिंह के अंतर्गत निम्नलिखित क्षेत्र सम्मिलित है। कौन कौन क्षेत्र सम्मिलित था? तो सबसे पहले तो लाहौर याद रखिए, जो कि सत्रह सौ निन्यानवे में कब्जा किए थे, राजधानी बनाए थे रंजीत सिंह। रंजीत सिंह जो बनाए थे वो लाहौर को राजनीतिक जो है क्या बनाए थे? राजनीतिक राजधानी बनाए थे। कब बनाए थे? 1799 में। अमृतसर को धार्मिक, धार्मिक राजधानी बनाए थे, आप भी जानते हैं, जो कि कब बनाए थे? 1802 ईस्वी में बनाए थे, ठीक है। अटक, अटक को बताइए, अटक को भी कब्जा किए थे, तो अटक को जो है 1813 ईस्वी में बनाए थे, मतलब इनसे सम्मिलित है अटक भी। राजधानी नहीं बनाए थे, राजधानी दो ही था, लेकिन अटक क्षेत्र को भी जीते थे जो कि 1813 में। मुल्तान क्षेत्र को भी जीते थे 1818 ईस्वी में। बारी दोआब को जीते थे 1818 ईस्वी में। तो 1818 ईस्वी में दो, दो क्षेत्र को जीते थे, मुल्तान को और बारी दोआब को। पेश, पेशावर, पेशावर है, पेशावर को भी 1819 में जीते थे।
श्रीनगर और जम्मू कश्मीर को भी 1819 में जीते थे, जो कि यहाँ ऊपर हम पढ़े थे कि रंजीत सिंह राज्य में सम्मिलित किए थे, तो जम्मू कश्मीर को भी सम्मिलित किए थे। तो यहाँ पे जम्मू कश्मीर के जगह पे श्रीनगर दिया हुआ था, तो श्रीनगर ही टिक लगा देंगे, क्योंकि श्रीनगर और कश्मीर दोनों को जीते थे। तो वही श्रीनगर जम्मू कश्मीर में ही है श्रीनगर, तो कोई भी ऑप्शन आता तो दिक्कत नहीं होता है ना। तो 1819 में किए थे, तो 1819 में दो को, पेशवार को और श्रीनगर और कश्मीर को अपने क्षेत्र में जीते थे, मतलब मिलाए हुए थे। बारी दोआब और मुल्तान को 1818 ईस्वी में, ठीक है, याद रखिएगा। तीसरा प्रश्न है, सिख राज्य का अंतिम शासक कौन था? तो सिख राज्य का अंतिम शासक पूछ रहा है, बताइए क्या था? तो option number D Dilip Singh थे। तो सिख राज्य का अंतिम शासक दिलीप सिंह थे। अंतिम पूछेगा तो दिलीप सिंह। अब चलिए इनके बारे में पढ़ लेते हैं। रंजीत सिंह के सबसे छोटे पुत्र का नाम क्या था? दिलीप सिंह था। तो वही है रंजीत सिंह के सबसे छोटे पुत्र महाराजा दिलीप सिंह सिख साम्राज्य के अंतिम शासक थे। तो आपसे ये पूछता है कि भाई रंजीत सिंह का जो है सबसे छोटा पुत्र का नाम क्या है? तो दिलीप सिंह है। और दिलीप सिंह कौन है? तो अंतिम शासक है। किसका? सिख राज का अंतिम शासक है। बस इतना जान लीजिए। इन्हें 1843 ईस्वी में, किन्हें? दिलीप सिंह को, ठीक है, 1843 ईस्वी में 5 वर्ष की आयु में अपनी मां रानी जिंदन कौर था के संरक्षण में राज सिंहासन पर बैठा दिया। किन्हें बैठा दिया गया? दिलीप सिंह को। किस उम्र में? 5 वर्ष की उम्र में। कब? डेट पूछे तो 1843 में। उनकी माँ का नाम क्या था दिलीप सिंह की? तो हम बताएंगे जिंदन कौर था। जिंदन कौन थे? तो जिंदन कौर जो इनकी माँ थी, इनके संरक्षण में ही इनको जो है राज अधिकार दे दिया गया था, मतलब राजगद्दी पर बैठा दिया गया था दिलीप सिंह को 5 वर्ष की उम्र में, ठीक है। इनके शासनकाल में, मतलब किनके शासनकाल? दिलीप सिंह के शासनकाल में प्रथम सिख युद्ध हुआ था 1846 ईस्वी में। तो प्रथम सिख युद्ध कब हुआ था? 1846 ईस्वी में, मतलब 1846 में हुआ था। तो याद रखिएगा दिलीप सिंह का निधन जो है 23 अक्टूबर अठारह सौ तिरानवे में हो गया था, मतलब 23 अक्टूबर 1893 में हो गया था, ठीक है। तो 23 अक्टूबर 1893 में किनका मृत्यु हो गई? दिलीप सिंह की मृत्यु हो गई, आप अच्छे से जानते हैं। और इन्हीं के समय में प्रथम सिख युद्ध हुआ था जो कि 1846 में हुआ था। पेरिस मतलब फ्रांस में हुआ था। कहाँ हुआ था इनकी मृत्यु दिलीप सिंह की? तो ये हुआ था पेरिस में हुआ था, मतलब जहाँ फ्रांस में हुआ था। हो सकता है पेरिस ना देके फ्रांस दे दे, फ्रांस ना देके पेरिस दे दे, तो याद रखिएगा। इन्हों, इन्होंने मतलब इन्होंने कौन? दिलीप सिंह, सिख धर्म त्याग कर ईसाई धर्म को अपनाया था। लीजिए ये क्लियर हो गया। तो सवाल क्या बनता है सुन लीजिए। रंजीत सिंह का सबसे छोटा पुत्र का नाम क्या है? दिलीप सिंह है, जो कि महाराजा दिलीप सिंह बोला जाता है। ये सिख साम्राज्य का अंतिम शासक माने जाते हैं दिलीप सिंह।
दिलीप सिंह की जो है पूछता है डायरेक्ट कि राष्ट्रीय सिंहासन पर कब बैठे थे, तो अठारह सौ तैंतालीस ईस्वी में बैठे थे, मतलब 1843 में बैठे थे। किस उम्र में बैठे थे? 5 वर्ष की उम्र में बैठे थे। इनका संरक्षक कौन थी? तो इनकी माँ, दिलीप सिंह की माँ जो कि जिंदन कौर थी। दिलीप सिंह के शासनकाल में ही प्रथम सिख युद्ध हुआ था 1846 ईस्वी में, ठीक है। दिलीप सिंह का निधन कब हुआ? तो 23 अक्टूबर 1893 में हो गया था। कहाँ हुआ था? तो पेरिस मतलब फ्रांस में जो है वहाँ हुआ था। और सिख धर्म को त्याग कर ईसाई धर्म को कौन अपनाया? तो दिलीप सिंह ही अपना लिए। चलिए आगे चले। आगे चौथा प्रश्न है, देखिए अमृतसर की संधि कब हुई थी? अमृतसर की संधि पूछ रहा है कब हुई थी, बता सकते हैं? तो ऑप्शन नंबर बी 1809 ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? 1809 ईस्वी में जो है क्या हुआ था? अमृतसर की संधि हुई। अब चलिए इसके बारे में जानते हैं, थोड़ा फास्ट चलेंगे, है ना, छोटा छोटा वीडियो है तो जल्दी जल्दी चलेंगे। 25 अप्रैल 1809 ईस्वी को अमृतसर की संधि हुई थी। डेट याद रखिएगा 25 अप्रैल 1809 ईस्वी को, मतलब ईयर्स को, वर्ष को कहिए, अमृतसर की संधि हुई। यह संधि भारत के वायसराय लॉर्ड मिंटो, भारत का जो वायसराय था लॉर्ड मिंटो के प्रतिनिधित्व चार्ल्स मैटकॉफ, मैटकॉफ एवं महाराजा रणजीत सिंह के मध्य हुआ था। तो देखिए उस समय जो वायसराय था, जब संधि हो रही थी, अमृतसर की संधि हो रही थी 25 अप्रैल 1809 को, तो उस समय वायसराय कौन था भारत का? तो वो था लॉर्ड मिंटो। लॉर्ड मिंटो के तरफ से प्रतिनिधित्व कौन कर रहा था? चार्ल्स मैटकॉफ। तो चार्ल्स मैटकॉफ एवं मतलब चार्ल्स मैटकॉफ और महाराजा रणजीत सिंह के मध्य क्या हुआ? अमृतसर की संधि हुई। कब हुई? 25 अप्रैल 1809 में। क्लियर हो गए। इस संधि के तहत, मतलब कौन सी संधि? अमृतसर की संधि के तहत सतलज नदी को दोनों राज्य की सीमा मान लिया गया। मतलब याद रखेंगे, मतलब सिख और ब्रिटिश की सीमा मान लिया गया। किसको? सतलज नदी को। समझ गए? यही सवाल है, ठीक है। दोनों राज्य अपने मान लिए थे, ब्रिटिश भी मान लिया और सिख भी मान लिए, सतलज नदी को सीमा मान लिया। लुधियाना में एक ब्रिटिश सेना जो है रखी गई। तो लुधियाना में क्या रखी गई? एक ब्रिटिश सेना रखी गई तथा सतलज के पूर्व में स्थित रियासतें अंग्रेज के संरक्षण में आ गई। मतलब पूरब का जो क्षेत्र है, सतलज का पूर्वी क्षेत्र जो है, सतलज नदी का पूर्वी जो क्षेत्र है, वहां पे क्या हुआ कि अंग्रेज के अंडर ये आ गया, अंग्रेज के संरक्षण में आ गया, अंग्रेज अपने कब्जे में रख लिया। ये जान लीजिए। सवाल और क्या बनेगा, चलिए हम क्लियर कर देते हैं। अमृतसर की संधि कब हुई? तो 25 अप्रैल 1809 ईस्वी में। इस संधि में बताइए, भारत का जब अमृतसर की संधि हो रही थी उस समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड मिंटो था।
और लॉर्ड मिंटो के प्रतिनिधित्व कौन था? चार्ल्स मैटकॉफ। तो चार्ल्स मैटकॉफ और रंजीत सिंह जो है, रंजीत सिंह के मध्य कौन सी संधि हुई? तो अमृतसर की संधि हुई। ये भी हो सकता है कि मैटकॉफ के जगह पर डायरेक्ट दे दे कि भारत की बादशाह लॉर्ड मिंटो और रंजीत सिंह के मध्य हुआ था अमृतसर की संधि। दिक्कत नहीं ना? चलिए, इस संधि के तहत किसको सीमा बनाया गया? सतलज नदी को सीमा बनाया गया। किसकी? सिख और ब्रिटिश की सीमा बनाई गई सतलज नदी को। लुधियाना में एक क्या हुआ? ब्रिटिश सेना रखी गई, ठीक है। सतलज के पूर्व में स्थित जो है अंग्रेज के संरक्षण में आ गया। सतलज का पूर्वी क्षेत्र अंग्रेज के संरक्षण में आ गया। बस इतना जान लीजिए। पांचवा प्रश्न, टीपू सुल्तान ने अपनी राजधानी किसको बनाया? तो टीपू सुल्तान ने अपनी राजधानी अगर पूछे आपसे तो ऑप्शन नंबर ए श्रीरंगपट्टनम को बनाया। किसे बनाया? श्रीरंगपट्टनम को। टीपू सुल्तान को मानते हैं भाई, टीपू सुल्तान भी राजधानी बनाए, जैसे रंजीत सिंह बनाए अपना लाहौर को, उसी तरह टीपू सुल्तान श्रीरंगपट्टनम को बनाए। अब चलिए पढ़ते हैं। टीपू सुल्तान ने श्रीरंगपट्टनम जो कि कहाँ है? कर्नाटक में है, तो श्रीरंगपट्टनम कर्नाटक को अपनी राजधानी बनाया। तो टीपू सुल्तान ने श्रीरंगपट्टनम को अपनी राजधानी बनाई जो कि वर्तमान में कर्नाटक में है। हैदर अली की मृत्यु के पश्चात उसके पुत्र टीपू सुल्तान, मतलब ये हैदर अली का पुत्र था कौन? टीपू सुल्तान, ठीक है। तो हैदर अली की मृत्यु हो गई थी, उसके बाद टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों के विरुद्ध मैसूर सेना की कमान संभाली। मतलब हैदर अली संभाले हुए था, ठीक है, अंग्रेज से ही लड़ाई हो ही रहा है, modern history पढ़ रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो याद रखिए टीपू सुल्तान ने श्रीरंगपट्टनम को राजधानी बनाई थी। हैदर अली की मृत्यु हो गई, मतलब टीपू सुल्तान के पिता की मृत्यु हो गई। उसके बाद क्या हुआ कि टीपू सुल्तान ने क्या किया कि अंग्रेजों के विरुद्ध मैसूर का जो सेना था उसकी कमान संभाल लिया, टीपू सुल्तान संभाल लिया, ठीक है, ये आप जान गए। उसने आधुनिक कैलेंडर की शुरुआत की। कौन शुरुआत किया आधुनिक कैलेंडर का शुरुआत? तो वो किया हमारा टीपू सुल्तान किया था, ये भी जान गए। अब और जानिए, और अपनी राजधानी श्रीरंगपट्टनम में स्वतंत्रता का वृक्ष लगाया, मतलब ये स्वतंत्र रूप से अपना राजधानी बना दिया, एक वृक्ष लगा दिया, समझ जाइए। और, और साथ ही फ्रांस के जैकोबिन क्लब का सदस्य बन गया। किसका सदस्य बन गया? फ्रांस के जैकोबिन क्लब का सदस्य बन गया। कौन बन गया? टीपू सुल्तान। इसने, किसने? टीपू सुल्तान ने विदेशी राज्यों से मैत्रीपूर्ण संबंध रखते हुए मॉरिशस, काबुल, अरब तथा यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कुस्तुतुनिया, कुस्तुतुनिया मतलब जिसे इस्तांबुल बोलते हैं, इस्तांबुल बोलते हैं, आदि देशों में आधुनिक दूतावासों का स्थापना किया। समझ गए? टीपू सुल्तान इतना तेज था। चलिए अब सवाल कैसे बन सकते हैं हम चलिए बता देते हैं।
टीपू सुल्तान अपनी राजधानी कहाँ बनाई? श्रीरंगपट्टनम में। वर्तमान में कहाँ है? कर्नाटक में। ठीक है। हैदर अली की मृत्यु के पश्चात जो है टीपू सुल्तान ने क्या किया? अंग्रेजों के विरुद्ध जो मैसूर सेना थी उसकी कमान संभाली। टीपू सुल्तान ने किसकी शुरुआत की? आधुनिक कैलेंडर की शुरुआत की। ठीक है। राजधानी जो बनाया था वो स्वतंत्र रूप से कहाँ बनाया था? श्रीरंगपट्टनम को बनाया था। कौन बनाया? टीपू सुल्तान बनाए, या भले। ठीक है। और साथ ही फ्रांस के जैकोबिन क्लब का सदस्य बन गया, तो मैत्रीपूर्ण संबंध बनाए। तो क्या हुआ? कौन कौन है विदेशी? तो मॉरिशस, काबुल, अरब और कुस्तुतुनिया जिसे इस्तांबुल बोलते हैं आदि देशों के साथ आधुनिक दूतावासों की स्थापना किया। जोड़कर क्या किया? दूतावासों की स्थापना किया। कहाँ? मॉरिशस, काबुल, अरब और कुस्तुतुनिया, उसे बोलते हैं इस्तांबुल। समझ गए? संबंध बनाए, दोस्ती बढ़ाया, दूतावास की स्थापना कर दिया वहाँ। छठा प्रश्न है, अंग्रेजों ने श्रीरंगपट्टनम की संधि किसके साथ की? बताइएगा। देखिए अंग्रेज क्या करेगा? श्रीरंगपट्टनम की संधि किसके साथ करेगा? टीपू सुल्तान, क्योंकि ये टीपू सुल्तान ही तो इसको राजधानी बनाया था, है ना, स्वतंत्र रूप से। चलिए आगे जानते हैं। देखिए श्रीरंगपट्टनम की संधि 18 मार्च सत्रह सौ बानवे में जो है बानवे में किया गया। तो आपसे पूछेगा कि 18 मार्च, या देखिए 18 मार्च 1792 को अंग्रेजों और टीपू सुल्तान के मध्य हुई थी। ठीक है, तो श्रीरंगपट्टनम की संधि कब हुई? तो 18 मार्च सत्रह सौ बानवे को। किसके किसके बीच हुई? अंग्रेज और टीपू सुल्तान के मध्य हुई। ठीक है, यह संधि जो है कौन सी संधि? श्रीरंगपट्टनम की संधि तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध का परिणाम था। समझ गए? तृतीय आंग्ल मैसूर जो हुआ था उसी का परिणाम थी, जिसमें अंग्रेजों, मराठों तथा हैदराबाद के निजाम की संयुक्त सेना ने टीपू सुल्तान को पराजित किया था। सो तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध का समय अगर आपसे पूछेगा तो हम बताएंगे 1790 से लेके सत्रह सौ बानवे, मतलब 1790 से लेके 92। ठीक है, तो 1790 से सत्रह सौ बानवे याद रखिएगा, रंगपट्टनम की संधि हुई। इस संधि के अनुसार, कौन सी संधि? श्रीरंगपट्टनम की संधि के अनुसार पेशवा मतलब मराठा को तुंगभद्रा नदी तक का क्षेत्र, हैदराबाद के निजाम को कुड़प्पा, कुड़प्पा बोला जाता है, कुड़प्पा तथा गंडीकोटा के दुर्ग तथा कृष्णा व पेन्नार नदी के मध्य का क्षेत्र प्राप्त हुआ। किसे? हैदराबाद के निजाम को। ठीक है, ये जान गए आप। तथा अंग्रेजों को मालाबार तट का क्षेत्र एवं बड़ा महल व डंडीगुल जिले प्राप्त हुए।
साथ ही कुर्ज के राजा को मैसूर से स्वतंत्र घोषित कर दिया गया। किसको? कुर्ज के राजा को मैसूर से स्वतंत्र घोषित कर दिया गया। इसके अतिरिक्त टीपू सुल्तान पर युद्ध की क्षतिपूर्ति के रूप में तीन करोड़ का जुर्माना लगाया गया, जिसका तत्काल भुगतान न कर पाने के कारण उसके दो पुत्रों को युद्ध बंदी बना दिया गया, मतलब युद्ध में बंदी बना दिया गया। श्रीरंगपट्टनम की संधि 18 मार्च सत्रह सौ बानवे को अंग्रेज और टीपू सुल्तान के मध्य हुआ, ठीक है। तृतीय आंगल जो है, आंगल मैसूर युद्ध कब हुआ? 1790 से सत्रह सौ बानवे में। कौन सी संधि हुई इसमें? जब इस युद्ध के बाद तो श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई। एक तरफ अंग्रेज, मराठा और हैदराबाद के निजाम एक साथ थे, मतलब संयुक्त सेना थे, ये तीनों एक तरफ मिले हुए थे। टीपू सुल्तान एक तरफ था, जो कि टीपू सुल्तान पराजित हो गया था, समझ गए, ठीक है। पराजित होने के बाद कौन सी संधि हुई थी? इस संधि मतलब श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई थी के अनुसार क्या हुआ? पेशवा मतलब मराठा संधि जब हुआ तब मराठा का मराठा का जो पेशवा होते थे, मराठा के पेशवा को तुंगभद्रा नदी तक का क्षेत्र पूरा मिल गया था मराठा को, ठीक है, पेशवा को। लेकिन हैदराबाद के निजाम को क्या हुआ? कुड़प कुड़प्पा, ठीक है, कुड़प्पा तथा गंडी कोटा के दुर्ग, ठीक है, तथा कृष्णा व पेन्नार नदी के मध्य का क्षेत्र प्राप्त हुआ था, ठीक है। तो किसका हुआ था, किसको प्राप्त हुआ? तो हैदराबाद के निजाम को प्राप्त हुआ। अब सातवां प्रश्न है कि टीपू सुल्तान की मृत्यु कब हुई? बताइए, टीपू सुल्तान की मृत्यु कब हुई? तो ऑप्शन नंबर बी सत्रह सौ निन्यानवे में हुआ था। सत्रह सौ निन्यानवे में टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई। अब चलिए इस पर थोड़ा विशेष जानकारी लेते हैं। देखिए, चार मई सत्रह सौ निन्यानवे को अड़तालीस वर्ष की आयु में चतुर्थ आंगल मैसूर युद्ध के दौरान अंग्रेजों से लड़ते हुए टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई। देख रहे हैं, जैसे कि तृतीय आंगल जो मैसूर युद्ध हुआ उसमें तो संधि हो गया, ठीक है, लेकिन चतुर्थ आंगल युद्ध भी लड़ा था, इतना हिम्मत रखे हुए था वो, कौन? टीपू सुल्तान। लेकिन मृत्यु कब हो गई? फोर्टी एट ईयर्स में मृत्यु हो गई। कब हुई? तो चार मई, मतलब चार मई सत्रह सौ निन्यानवे, मतलब सेवेंटी नाइन्टी नाइन में हो गई। कौन सी युद्ध में हो गई? तो चतुर्थ आंगल मैसूर युद्ध हुआ था, उसमें लड़ते हुए मृत्यु हो गई। इसकी मृत्यु के साथ ही मैसूर की स्वतंत्रता के इतिहास के गौरवशाली अध्याय का समापन हो गया, मतलब समाप्त हो गया। टीपू सुल्तान का मरना मैसूर का समझिए का अस्तित्व खत्म हो गया। टीपू सुल्तान को मैसूर का शेर के रूप में जाना जाता है। तो यह भी सवाल बनता है कि टीपू सुल्तान को क्या कहा जाता है? मैसूर का शेर कहा जाता है। बक्सर तथा मैसूर के चतुर्थ युद्ध को, चतुर्थ युद्ध को मतलब चौथे युद्ध को जीतकर भारतीय राजनीतिक पर अंग्रेजों ने अपनी पकड़ मजबूत कर ली। बक्सर को तो जीत ही लिया तथा मैसूर के भी जीत ही लिया। चतुर्थ युद्ध एकदम समझिए पकड़ बना दिया था, अंग्रेज को मजबूत होते चल गया। टीपू सुल्तान का हारना समझिए कि अंग्रेज का और मजबूती हो गया। तो मृत्यु अगर पूछे कि कब हुई थी टीपू सुल्तान की, तो चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध में हुआ था। डेट पूछे सत्रह सौ निन्यानवे बताएंगे। किस उम्र पूछे अड़तालीस वर्ष बता दीजिएगा। ठीक है। मैसूर का शेर किसे? टीपू सुल्तान को कहते हैं। आठवां प्रश्न, अंग्रेजों की पंजाब विजय के संदर्भ पर, संदर्भ में सॉरी विचार कीजिए, विचार कीजिए, इस पर पढ़िए आप, विचार कीजिए, बताइए क्या होगा। तो ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी होंगे, मैं बता देता हूँ। चलिए पढ़ लेते हैं। 1845 ईस्वी में भारत आंग्ल सिख युद्ध हुआ, ये सही है, 1845 में हुआ। यहाँ पे 1846 भी दे देता है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो 1845 ईस्वी में प्रथम आंग्ल सिख युद्ध हुआ। ऊपर हम पढ़े थे ना, तो 46 दिए हुए था डेट, है ना। तो 1845 ईस्वी प्रथम आंग्ल सिख युद्ध हुआ और खालसा की हार के साथ युद्ध समाप्त हो गया था। तो देखिए 1845 का ही यहाँ पे दे दे या 1846 का है, कोई दिक्कत नहीं है, एक ही है। ठीक है, उसके बाद क्या हुआ कि प्रथम आंग्ल सिख हुआ था, उसके बाद जो है खालसा का जो हार हो गया और इसके बाद युद्ध समाप्त हो गया था। अब देखिए इसमें सवाल है कि पंजाब पर भी जो है, पंजाब पर जिस समय अंग्रेजों का कब्जा हुआ उस समय लॉर्ड डलहौजी भारत का गवर्नर जनरल था। ये पूछता है कि भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड डलहौजी। कब? जब पंजाब पर अंग्रेजों का कब्जा हुआ था। तीसरा प्रश्न आपको दिख रहा होगा कि 1848 ईस्वी में पंजाब में अंग्रेजों के विरुद्ध कई विद्रोह हुए और उसके बाद द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध हुआ। मतलब प्रथम आंग्ल सिख युद्ध तो हुआ था, आप जानते हैं, 1845 के पैंतालीस सौ छियालीस के लमसम माना जाता है, समझ गए? और सही भी है अठारह सौ, देखिए यहाँ पे 45 की जगह पे 46 देगा, एकदम 100% सही है दोनों। 45 की जगह पे 46 भी दे देगा तो कोई दिक्कत नहीं है, 45 46 अनुमान सही लगाया जाता है। प्रथम आंग्ल सिख युद्ध कब हुआ? तो 1845 में। अब देखिए ऊपर दिया हुआ है 1846, ठीक है, तो ये दोनों आंकड़े मानते हैं तो 45 46 दे सकता है, ऑप्शन पे डिपेंड कर सकता है, दोनों नहीं देगा, और दोनों देगा तो आपको 46 ही लगाइएगा, ठीक है, लेकिन आपको दोनों नहीं देगा, दोनों में से एक ही देगा, 100% श्योर है हम, ठीक है। क्वेश्चन भी पलट के देखिए, नहीं दिया आज तक। प्रथम आंग्ल सिख युद्ध के पश्चात पंजाब अंग्रेजों के संरक्षण में आ गया, अंग्रेजों के संरक्षण में आ गया पंजाब, ठीक है। परंतु दिलीप सिंह गद्दी पर बने रहे, दिलीप सिंह गद्दी पर बने हुए थे, ठीक है। 1848 ईस्वी में पंजाब में अंग्रेजों के विरुद्ध कई विद्रोह हुआ और उसके बाद द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध हुआ, द्वितीय आंग्ल सिख भी युद्ध हुआ था। तो इस युद्ध में पंजाब की सेना पराजित हुई, पंजाब की सेना पराजित हो गई और पंजाबों को अंग्रेजों ने अपने राज्य में मिला लिया। द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध का उसमें भी मिला लिया।
उस समय भारत का गवर्नर जनरल जो है लॉर्ड डलहौजी था। तो देखिए प्रथम आंग्ल जो हुआ उस समय की बात नहीं हो रही है, द्वितीय आंग्ल युद्ध की हो रही है। द्वितीय में तो आपको दिलीप सिंह गद्दी पे था ही, लेकिन एक तरह से वो जब वो युद्ध हुआ था दिलीप सिंह के साथ हुआ था, लेकिन द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध हुआ था तो याद रखिएगा पंजाब की हार हो गई थी और अंग्रेज जीत गए थे और उस समय गवर्नर जनरल था हमारा लॉर्ड डलहौजी था। नौवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में किसने कहा था कि ईश्वर की इच्छा थी कि मैं सब धर्मों को एक निगाह से देखूं, इसलिए उसने दूसरी आंखों की रोशनी ले ली? बताइए। तो वो कोई नहीं, option number A Maharaja Ranjit Singh ने बोला था। चलिए तब इस जानते हैं क्या बोले भाई। देखिए महाराजा रंजीत सिंह ने कहा था कि ईश्वर की इच्छा थी कि मैं सब धर्म को एक निगाह से देखूं, इसलिए उन्होंने मतलब उसने दूसरी आंख की रोशनी ले ली। किन्होंने? ईश्वर ने ले ली। और क्या, तो कौन ये डायलॉग मारे थे? रंजीत सिंह मारे थे, मतलब बोले थे। चेचक मतलब स्मॉल पॉक्स के कारण उनकी बाईं आंख की रोशनी चली गई थी। सोचिए स्मॉल पॉक्स होने के कारण रंजीत सिंह की आंख की रोशनी चली गई थी और स्मॉल पॉक्स को ही चेचक रोग बोलते हैं। बाईं आंख की रोशनी उनकी चली गई थी। रंजीत सिंह सिखों का बारह मिसलों, मिसलों बोला जाता है, बारह मिसलों में से एक सुकर चकिया मिसल से संबंधित थे। समझ गए, बारह मिसल होते थे, ठीक है, बारह मिसल होते थे। बारह मिसल में से जो थे एक सुकर चकिया मिसल से संबंधित रखते थे कौन? महाराजा रंजीत सिंह, ठीक है। अब देखिए इस जगह पे सुकर चकिया मिसल जो देख रहे हैं वो महाराजा रंजीत सिंह ही संबंधित है, तो इनके पुत्र भी तो संबंधित होंगे। और यही सवाल घुमाता है, याद रखेंगे पांच ऑप्शन वाले के लिए स्पेशली बता रहा हूँ, ठीक है। तो दिलीप सिंह के इन्हीं का पुत्र था, तो संबंधित भी वो भी इसी मिसल से होंगे। उन्होंने सत्रह सौ संतानवे ईस्वी में रावी एवं चिनाब के प्रदेशों के प्रशासन का कार्यभार संभाला, ठीक है। जब वो थे रंजीत सिंह तो 1797 में 1797 में रावी और चिनाब के प्रदेशों का प्रशासन भी कार्यभार संभाला था। ये जान। दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है? बताइएगा कौन सुमेलित नहीं है, आपको याद होगा तो बताइए। तो देखिए सुमेलित की अगर बात करें तो सुमेलित नहीं पूछ रहा है, सॉरी यहाँ पे ध्यान रखिए सुमेलित नहीं है। तो प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध दम सही है, सत्रह सौ मतलब सेवनटीन सिक्सटी सेवन से है। चलिए आगे हम पढ़ लेते हैं, आंसर आगे देख लीजिए। ये जो है आपका नहीं है सही, ये जान लीजिए। चलिए हम जान लेते हैं इसमें ये जो ऊपर युद्ध पढ़े थे उसका डेट तो हम जान ही रहे हैं, सामने है। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध अगर डेट पूछेगा तो क्या बताइएगा, 1767 से लेके 69 बता दीजिएगा, ठीक है, में हुआ था। अब देखिए यह युद्ध जो है याद रखेंगे, प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध जो है ये 4 अप्रैल या 4 अप्रैल 69 में मद्रास की संधि के द्वारा समाप्त हुआ था। तो आपसे पूछेगा कि प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध का डेट अगर आपसे पूछे तो बताइएगा seventy six seven, seventy sixty seven से लेके 69 तक हुआ था। और 69 में क्या हुआ, मद्रास की संधि हुई और इसके द्वारा ही यह युद्ध जो है प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध समाप्त हुआ। इस दौरान अंग्रेज गवर्नर कौन था इस युद्ध के समय? आंग्ल मैसूर, जो प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ तो वो था कौन? वेरेल बोला जाता है, वेरेल्स्ट बोला जाता है, जो कि गवर्नर था जब प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ तो द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था 1780 से लेकर सत्रह सौ चौरासी बता दीजिएगा, मतलब 70 80 से लेकर 84 बता दीजिएगा तक चला था। क्या चला था? द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध चला था। यह युद्ध जो आप देख रहे हैं कि द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो हुआ था 1780 से चौरासी, ये समाप्त कब हुआ? चौरासी में हुआ। तो कैसे, चलिए जानते हैं कौन सी संधि से। तो यह युद्ध मार्च 1784 में, ठीक है, यह युद्ध जो है मार्च 1784 में मंगलौर की संधि द्वारा समाप्त हो गया। कौन सी संधि द्वारा समाप्त हुआ? तो आप बताइए, मंगलौर की संधि द्वारा समाप्त हो गया। इस दौरान अगर पूछे कि अंग्रेज का गवर्नर जनरल कौन था तो वारिंग हेस्टिंग था। देखिए इसमें तृतीय पूछ रहा है, तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध 1792 में हुआ था। आगे याद रखिएगा, पहला कब हुआ? याद रखिएगा 1767 से लेके 69 में हुआ। दूसरा कब हुआ आंग्ल मैसूर युद्ध? तो 1780 से लेके 84 तक हुआ। तीसरा देख रहे हैं 90 से बानवे, याद रखिएगा तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था, तक चला था। यह युद्ध जो है सत्रह सौ बानवे में, बानवे ईस्वी में, जो कि हम पढ़े थे, श्रीरंगपट्टनम की संधि द्वारा समाप्त हो गया था, आप जानते हैं। और उस समय कौन था अंग्रेज गवर्नर जनरल? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस था, जब टीपू सुल्तान का लड़ाई हो रहा था। श्रीरंगपट्टनम की संधि जब समाप्त हो रहा था उस समय गवर्नर जनरल हमारा लॉर्ड कॉर्नवालिस था, याद रखिएगा। तो ये पूछेगा तो आप याद रखिए प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध के समय कौन गवर्नर जनरल था? तो वेरेल्स्ट था, याद रखिएगा प्रथम आंग्ल, आंग्ल मैसूर युद्ध में। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध में बताइए अंग्रेज के तरफ से कौन था गवर्नर जनरल? तो वारेन हेस्टिंग था। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध में कौन था? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस अंग्रेज की तरफ से था गवर्नर जनरल, मतलब अंग्रेज गवर्नर जनरल था, ठीक है। अब आपसे और क्या सवाल पूछेगा? पूछेगा कि प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध का समापन कौन सी संधि से हुई? म-, मद्रास की संधि से हुई। द्वितीय आंग्ल मैसूर जो है युद्ध जो हुआ था उसका अंत जो है कौन सी संधि से हुई? मंगलौर की संधि से हुआ। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो हुआ वो बताइए कैसे समाप्त हुआ, कौन सी संधि से? श्रीरंगपट्टनम की संधि से हुआ। ये जो आप देख रहे हैं चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध जो कि 1799 में हुआ, इसमें जो हुआ, इस दौरान अंग्रेज गवर्नर जनरल लॉर्ड वेलेजली था। कौन था? वेलेजली था। यह एक निर्णायक युद्ध था, ठीक है, जिसमें टीपू सुल्तान की हार हो गई थी, ठीक है। इसमें निर्णायक ऐसा युद्ध हुआ जिसमें कि फाइनली जो है समाप्त हो गया, मैसूर पर कब्जा हो गया था। तो आपसे पूछेगा चतुर्थ आंग्ल युद्ध जो हुआ था उस समय जो है बताइए अंग्रेज के तरफ से कौन लड़ रहा था, मतलब कौन गवर्नर जनरल था, अंग्रेज का गवर्नर जनरल था लॉर्ड वेलेजली। और ये कब शुरू हुआ था? तो 1799 में जो है आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था। इसी में टीपू सुल्तान की मृत्यु भी हुई थी, याद रखिएगा। चलिए अब ग्यारहवां प्रश्न को ध्यान से देखेंगे। ग्यारहवां प्रश्न है, कर्णवालिश ने टीपू सुल्तान के विरुद्ध जो त्रिदलीय कूट बनाया उसमें शामिल थे, क्या थे बताइएगा। मतलब कर्णवालिश ने क्या किया टीपू सुल्तान को हराने के लिए, ठीक है, त्रिदलीय गुट बनाया, जो कि हम ऊपर पढ़े थे, मराठा और हैदराबाद के निजाम और अपने खुद अंग्रेज था, है ना, त्रिकुटी वही त्रिदलीय बनाया था, तो उसमें शामिल था कौन कौन, जो कि हम बता चुके हैं। ऑप्शन नंबर ए अंग्रेज, हैदराबाद के निजाम और मराठा। ये बताइए कर्णवालिश जो था, कर्णवालिश ने क्या किया कि टीपू सुल्तान के विरुद्ध जो त्रिदलीय गुट बनाया था उसमें अंग्रेज थे, निजाम थे, मतलब हैदराबाद के निजाम थे और मराठा शामिल थे। मतलब ये तीनों एक तरफ थे और टीपू सुल्तान को हराए थे, क्योंकि बेचारा अकेले हो गया था तो हार गया, हारना तो निश्चित था। लेकिन याद रखिएगा कि पूछता है कि जब तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध हो रहा था उस समय भारत जो है अंग्रेज का गवर्नर जनरल कौन था या भारत का गवर्नर जनरल कौन था, तो बताइएगा कर्णवालिश था, ठीक है। और त्रिकूट में कौन कौन आया? अंग्रेज, निजाम और मराठा शामिल हुए। किसको हराने के लिए? टीपू सुल्तान को। मतलब तीन को एक तरफ होना पड़ा अकेले टीपू सुल्तान को हराने के लिए। सोचिए, कर्णवालिश ने जून 1790 में मराठाओं के साथ तथा 4 जुलाई 1790 को निजाम के साथ मैत्री संधि पर हस्ताक्षर कर दोनों को सैन्य सहयोग करने के लिए बाध्य किया। इस संधि को त्रिकुट संधि भी कहा जाता है। समझ गए? तो इसे त्रिकुट कहिए, त्रिदलीय कहिए, ये एक ही होता है। तो याद रखिएगा कर्णवालिश ने क्या किया कि कर्णवालिश ने 1700 आगे जून 90 में क्या किया, मराठाओं के साथ कर लिया संधि, ठीक है। दूसरी बात कि 4 जुलाई 1790 में ही निजाम, हैदराबाद के निजाम के साथ मैत्री संबंध पर हस्ताक्षर कर लिया, ठीक है, ठीक है। कर्णवालिश चलाया था क्या, सहायक संधि चलाया था ना, बता सकते हैं तो बताइएगा, सही है कि नहीं? एकदम सही है। आप याद रखिएगा मैत्री जो है संधि हस्ताक्षर किया, सैन्य का सहयोग, सैन्य सहयोग देने लगा, ठीक है, ये दोनों को। अब इन दोनों को देने लगा, इसके कारण क्या हो कि बाध्य कर दिया। अब अब तो लड़ेंगे भाई अंग्रेज के अकॉर्डिंग ही ना, तो वही अंग्रेज के अकॉर्डिंग लड़े थे तीनों, टीपू सुल्तान को क्या किए थे, हराए थे। तो उसी को त्रिकुट संधि भी कहा जाता है, याद रखिए। देखिए ये जो बारहवां प्रश्न आप देख रहे हैं इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन करेगा आपको। कैसे? देखिए मद्रास का गवर्नर कौन था? मद्रास का गवर्नर पूछ रहा है, गवर्नर जनरल नहीं पूछ रहा है। गवर्नर जनरल पूछता है तो वारेन हेस्टिंग लगाते हैं, यहाँ पे मद्रास का गवर्नर पूछ रहा है, ध्यान रखिएगा।
ठीक है, तो क्या था? मद्रास का गवर्नर पूछ रहा है कौन था जिसने टीपू सुल्तान के साथ मंगलौर की संधि की। मंगलौर की संधि की थी टीपू सुल्तान के साथ, तो वो कोई और नहीं, ऑप्शन नंबर ए था लॉर्ड मेकार्टेन था। कौन था? मेकार्टेन था। अब चलिए इसके बारे में हम आपको बताते हैं कि देखिए टीपू सुल्तान के साथ मंगलौर की संधि पर हस्ताक्षर करने के समय मद्रास का गवर्नर, सिर्फ मद्रास का गवर्नर पूछ रहा है, ठीक है, यहाँ पे गवर्नर जनरल बोलता तो बारिंग हेस्टिंग लगाते, लेकिन यहाँ पे बारिंग हेस्टिंग का चर्चा नहीं कर रहा है, गवर्नर की बात कर रहा है, है ना, समझ गए, ठीक है। तो गवर्नर कौन था? लॉर्डर, लॉर्डर मेन मेकार्टन, मेकार्टेन बोला जाता है इसे, मेकार्टेन, लॉर्डर मेकार्टेन था, ठीक है। द्वितीय आंग्ल मैसूर, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो हुआ था 1780 से 84 में हुआ था, ठीक है, कब हुआ था? सत्रह सौ चौरासी से अस्सी में हुआ था। तो ये पूछता है कौन सी संधि हुई थी? तो मंगलौर की संधि कब हुई थी? सत्रह सौ चौरासी में। जब जहाँ जब समाप्त होगा तब भी तो होगा, तो समाप्त कब हुआ था? सत्रह सौ चौरासी में, तो सत्रह सौ चौरासी के द्वारा समाप्त हुआ था, ठीक है। आगे पूछेगा टीपू सुल्तान फ्रांसीसी जैक जैकोबिन क्लब का क्या था? सदस्य था, जो कि हम पढ़ चुके हैं। अपनी राजधानी कहाँ बनाया था? श्रीरंगपट्टनम में बनाया था। फ्रांसीसी स्वतंत्रता के प्रतीक स्वरूप का क्या लगाया था? एक वृक्ष लगाया था, याद रखिएगा। तेरहवां प्रश्न, महाराजा रंजीत सिंह ने किस स्थान पर अदालत आला की स्थापना की? बताइएगा कहाँ पे किया था? तो लाहौर में, जहाँ राजधानी बनाएगा ज़्यादातर राजनीतिक राजधानी कहाँ? जहाँ अदालत आला, मतलब लाहौर में ही बनाएगा ना, लाहौर को ही राजनीतिक बनाया था राजधानी, तो अदालत कहाँ है? राजनीतिक क्षेत्र में ऐसा काम होता है अदालत का, तो यह बी में लगा दीजिए, है ना। जोड़ने का ये बताया मैंने, ऐसा नहीं कि कुछ भी है, ये जोड़ने के पॉइंट ऑफ व्यू से खाली बोल दिया। महाराजा रंजीत सिंह ने लाहौर में अदालत ए आला की स्थापना की। किसका स्थापना की है? तो अदालत ए आला का। कहाँ की है? लाहौर में। कौन किए? रंजीत सिंह। क्लियर। महाराजा रंजीत सिंह विभिन्न सिख गुटों को एक समृद्ध साम्राज्य में एकजुट करने के लिए जाने जाते हैं, मतलब एकजुट करने के लिए जाने जाते हैं, मिलाकर रखते थे। उन्होंने अपने आसपास के राज्यों को मिलाकर अपने साम्राज्य का विस्तार किया था, ठीक है। सिख साम्राज्य जो है याद रखिएगा सत्रह सौ निन्यानवे से अठारह सौ उनचास तक अस्तित्व में थे। अब देखिए ये सत्रह सौ निन्यानवे से अठारह सौ उनचास तक अस्तित्व में थे सिर्फ सिख साम्राज्य। अगर रंजीत सिंह का डेट पूछता तो सत्रह सौ निन्यानवे से लेके अठारह सौ उनचालीस तक डेट देते, क्योंकि यहाँ इस समय तक ये शासन कर रहे थे रंजीत सिंह। उसके बाद दिलीप सिंह आ गए, तो सिख का अस्तित्व कहाँ तक था, कब तक था? तो ये सत्रह सौ निन्यानवे से अठारह सौ उनचास तक था। रंजीत सिंह के साम्राज्य के प्रमुख शहर, अब देखिए प्रमुख शहर की बात हो रही है, तो प्रमुख शहर कौन था? लाहौर था, अमृतसर था, मुल्तान था, पेशावर था, जम्मू कश्मीर उस समय अलग था, याद रखिएगा, रावलपिंडी और सियालकोट शामिल थे, याद रखिएगा। मतलब उस समय अलग कहने का मतलब ये जम्मू को भी मिलाए थे और श्रीनगर को भी मिलाए थे, रावलपिंडी को, सियालकोट, ये सब जो है प्रमुख शहर थे जो कि महाराणा रंजीत सिंह से जुड़ा हुआ था, ये कब्जे में रखे थे, जीते थे, ऐसे याद रखेंगे। उन्होंने उन्हें 12 अप्रैल 1801 को पंजाब महाराजा घोषित किया गया था। तो पंजाब महाराजा घोषित किया गया था या महाराजा की उपाधि कब धारण किए थे? तो 1801 में याद कर, याद रखिएगा। चलिए फोर्टीन प्रश्न, फोर्टीन प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने 1755 में डिंडीगुल, मैसूर में है डिंडीगुल में एक आधुनिक जो है शस्त्रागार, शस्त्रागार मतलब हथियार रखने वाला, बनाने वाला कारखाना कहिए, की स्थापना की गई थी। तो बताइएगा, आधुनिक तरह से हथियार बनाने वाला एक स्थापना की गई थी। तो ऑप्शन नंबर बी, ये कौन किया था? निम्नलिखित में से किसने किया था 1755 में डिंडीगुल में, मैसूर में एक हथियार बनाने के लिए खोला था। तो ये खोला था हैदर अली, जो कि टीपू सुल्तान का पिता था। चलिए अब जानते हैं इसके बारे में। देखिए 1755 ईस्वी में हैदर अली ने डिंडीगुल पर अधिकार कर लिया। हैदर अली ने कब्जा कर लिया था 1755 में, ठीक है, कर लिया और इस किले को एक सैन्य चौकी में बदल दिया, मतलब सैन्य चौकी बना दिया। वहाँ शस्त्र, शास्त्र के लिए या हथियार के लिए, प्रैक्टिस के लिए, सब कुछ के लिए कारखाना एक तरह से खोल दिया, उसमें सब कुछ होता था, सैन्य चौकी में बदल दिया। यहीं पर मतलब डिंडीगुल में इसने कौन, हैदर अली ने एक आधुनिक शस्त्रागार की स्थापना कर दी। मतलब यहाँ पे सैन्य चौकी तो बदल दिया, ऊपर से शस्त्रागार की स्थापना कर दी। याद रखिएगा, हैदर अली मैसूर का वास्तविक शासक माना जाता है या वास्तविक शासक बन गया था, ये जान लीजिए, जो कि हैदर अली था, ठीक है। पुरुषिन मीर साहिब को डिंडीगुल का गवर्नर नियुक्त किया। तो देखिए पुर-, पुरुषिन मीर साहब को क्या किया हैदर अली ने, डिंडीगुल का गवर्नर नियुक्त किया था, ठीक है। हैदर अली, हैदर अली ने किया था, ठीक है, डिंडीगुल का गवर्नर बनाया था, ठीक है, पुरुषिन मीर साहब को। ये पूछता है आपसे, ठीक है, क्लियर हो गए। चलिए देखिए पंद्रहवां प्रश्न है, बेगम शमरू, शमरू लिखा हुआ है, ठीक है। बेगम समरू ने एक अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण करवाया, कहाँ करवाया बता सकते हैं? तो ऑप्शन नंबर सी सरधना में करवाए थे। अब चलिए इस पे चर्चा कर लेते हैं। बेगम शमरू जो हैं उनका अगर समय काल पूछे तो 1750 से 1836 ईस्वी तक था, मतलब समय अवधि पूछे तो 1750 से 1836 बता दीजिएगा, ठीक है। 1750 से लेकर 1836 तक था बेगम समरू का जो है शासन समय काल, याद रखिएगा। बेगम समरू का मूल नाम अगर पूछा जाए आपसे तो फरजना, फरजाना, याद रखिए फरजाना नाम है, फरजाना जेब उन निशा था नाम। तो बेगम समरू का पूरा नाम अगर पूछे, मूल वास्तविक नाम पूछे तो फरजाना जेब उन निशा नाम था।
ठीक है, इनका समय का 1850 से 1836 बताइएगा। इनका अगर मूल नाम पूछे आपसे आगे तो फरजाना जेब उन निशा बता दीजिए करती हैं। तो वाल्टर रेन रेना रेन हार्टर सैम्ब्रो या सैम्ब्रे, ठीक है, सैम्ब्रो दे देता है, सैम्ब्रे दे देता है, दिक्कत नहीं है, की पत्नी थी। कौन? बेगम समरू। ठीक है, किसकी पत्नी थी? वाल्टर रेन हार्टर्ड सैम्ब्रो की पत्नी थी। ठीक है, पति की मृत्यु के बाद सरधना की जागीर पर इनका अधिकार हो गया। किनका अधिकार हो गया? बेगम शमूर का अधिकार हो गया, पति की मृत्यु हो गई तो। ठीक है, कहाँ पे? सरधना पर, याद रखेंगे। बाद में उन्होंने ईसाई धर्म अपना लिया, बेगम समरू ईसाई धर्म अपना लिया, और जोआना नोबी will नोबी लिश सेम्ब्रे या सेम्ब्रे या शोम्ब्रे बन गई और सरधना में एक चर्च का निर्माण करवाया। तो यही तो है कि बेगम समरू जो थी वो क्या हुई, ईसाई धर्म को अपना ली थी। बाद में ईसाई धर्म को जब अपनाई थी, ईसाई धर्म को अपनाने के बाद क्या हुआ कि सरधना में एक चर्च बना दी थी। और जो जोआना नोबिलिश सैम सैम्ब्रो कहिए या शोम्ब्रे बन गई थी ये, ठीक है, याद रखिएगा। बेगम समरू का अगर डेट पूछे तो 1750 से 1836 बताइएगा। अगर पूछे कि उनका मूल नाम क्या था, फरजाना जेब उन निशा नाम था। क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं ना। सोलहवां प्रश्न है, अंग्रेजों के विरुद्ध बनारस विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? बनारस में विद्रोह हुआ था, बताइएगा कौन किया था? तो और कोई नहीं, ऑप्शन नंबर सी राजा चेत सिंह, राजा चेत सिंह थे। अब इसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, लीजिए पढ़ लीजिए। तो देखिए, बनारस विद्रोह राजा चेत सिंह द्वारा हुआ था। कब हुआ था? 1781 में हुआ था, बस इतना ध्यान रखिएगा। चलिए, सत्रहवां प्रश्न है कि रंजीत सिंह ने सुप्रसिद्ध कोहिनूर हीरा प्राप्त किया था। तो देखिए, रंजीत सिंह ने क्या किया, सुप्रसिद्ध जो कोहिनूर हीरा प्राप्त किया था वो बताइएगा किससे प्राप्त किया था? तो याद रखिएगा ये शाह सुजा से प्राप्त किए थे, शाह सुजा से जो है कोहिनूर हीरा मिला था। आगे चलिए, इसके बारे में जान लीजिए। 1800 ईस्वी में अहमद शाह अब्दाली का पौत्र, सोचिए अहमद शाह अब्दाली का पौत्र मतलब पोता, ठीक है। 1800 में क्या हुआ, 1800 में अहमद शाह अब्दाली का जो पौत्र था जिसका शाह सुजा नाम है, वो काबुल की गद्दी पर बैठा बैठा, ठीक है। परंतु उसके भाई शाह महमूद ने शक्तिशाली शाह महमूद ने शक्तिशाली बरकई जई बरकई जई सरदारों या फतेह खां फतेह खां और दोस्त मोहम्मद की सहायता से क्या किया, उसने 1809 ईस्वी में विस्थापित कर दिया। मतलब कहने का मतलब जो काबुल पे जो कब्जा किया, गद्दी पे बैठा ना, ये उसके भाई की मदद से, भाई जिसका नाम शाह महमूद था, ने शक्तिशाली था, ठीक है, और वो बरकजई सरदारों मतलब फतेह खां और दोस्त महमूद की सहायता से जो है कब्जा कर लिया था, ठीक है, ठीक है, अठारह सौ में हुआ था। अब उसे 1809 में, अब यहाँ पर देखिए पढ़ते हैं, सहायता से क्या हुआ, उसे 1809 ईस्वी में विस्थापित कर दिया। क्या कर दिया, विस्थापित कर दिया गया, बैठा दिया गया। स्वयं कश्मीर और पेशावर पर अधिकार कर लिया, ठीक है, मतलब ये स्वयं जो है शाह शुजा जो है स्वयं कश्मीर पर अधिकार कर लिया था। इस अवसर पर शाह शुजा ने काबुल का राज्य प्राप्त करने के लिए रंजीत सिंह से सहायता मांगी और उन्हें कोहिनूर हीरा भेंट कर दिया था। समझ गए। चलिए अठारहवां प्रश्न को ध्यान से देखेंगे और ख़त्म करेंगे। अठारहवां प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है, विचार कीजिए। तो विचार करने के बाद आप बताइए क्या होगा। तो चलिए पढ़ लीजिए। पानीपत के तृतीय युद्ध में अहमद शाह अब्दाली ने इब्राहिम लोदी को पराजित किया, क्या ये सही है? तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध में टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई, तृतीय में नहीं होता चतुर्थ में होता है, ये तो गलत है, ठीक है। पलासी के युद्ध में सिराजुद्दौला की पराजय के लिए मीर जाफर ने अंग्रेजों से मिलकर षड्यंत्र रचा, क्या ये सही है? एकदम सही है, इसमें कोई शक नहीं है। तो आप याद रखिए केवल जो है तीसरा ही सही है, क्योंकि सिराजुद्दौला को हरा दिया था प्लासी के युद्ध में, याद रखिएगा सत्रह सौ सत्तावन में अंग्रेज, और ये मीर जाफर मिल गया था, याद रखेंगे, ठीक है। पानीपत का तृतीय युद्ध में अहमद शाह अब्दाली और इब्राहिम लोदी, ऐसा तो कुछ है नहीं, इब्राहिम लोदी तो बाबर के साथ लड़ा हुआ था। चलिएगा जानते हैं इसके बारे में। चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ को पानीपत की तीसरी लड़ाई हुई थी। अहमद शाह अब्दाली तो था ही, ठीक है, ने जो है सदाशिव राव भाऊ के नेतृत्व वाली मराठा सेना को बुरी तरह से परास्त किया था। कौन? अहमद शाह अब्दाली। तो आपसे ये पूछेगा कि मराठा और अहमद शाह अब्दाली के बीच ये लड़ाई हुई थी, पानीपत की तीसरी युद्ध हुई थी, याद रखिएगा सत्रह सौ इकसठ में हुई थी, ऐसे बोल सकते हैं। अब 1790 से सत्रह सौ बानवे ईस्वी में तीसरी आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था। टीपू सुल्तान केवल पराजित हुआ था, मृत्यु नहीं हुई थी उसकी, याद रखिएगा। पलासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था, आप जानते हैं सेवेंटी फिफ्टी सेवन में हुआ था। में मीर जाफर ने अंग्रेजों से मिलकर सिराजुद्दौला सिराजुद्दौला के विरुद्ध षड्यंत्र रचा था, मतलब इसे हरवा दिया था।
अन्य षड्यंत्रकारियों में शाहू शाहूकार जगत सेठ, राय दुर्लभ और अमीन चंद्र प्रमुख थे। मतलब ये सब षड्यंत्र में मिला हुआ था, उसी का जो है सिराजुद्दौला का ही जो है सदस्य थे जो कि जुड़े हुए थे और हरा दिए थे। उन्नीसवां प्रश्न है कि ब्रिटिश जनरल जिसने हैदर अली को पोर्टो नोवो के युद्ध में हराया, तो हम जानते हैं option number B sir Eyre Coote था। ठीक है, अब थोड़ी जानकारी ले लेते हैं। और सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में, मतलब सेवेंटी एटी वन ईस्वी में हैदर अली का सामना अंग्रेज जनरल आयर कूट से हुआ, आप जानते हैं, जिसने पोर्टो या देखिए पोर्टो नोवो का युद्ध जो है नाम से जाना जाता है, जो कि 1 जुलाई सत्रह सौ इक्यासी में हुआ था, मतलब सेवेंटी एटी वन में हुआ था। आप देख रहे हैं हैदर अली की परास्त हो गया था, मतलब हैदर अली को हार मिल गया था, आप जानते हैं। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। उन्नीसवां प्रश्न खत्म हो गए, आपका तेईसवां अध्याय खत्म हो गया। नेक्स्ट टॉपिक मैं देख के बता देता हूँ, एक मिनट रुकिए। तो नेक्स्ट टॉपिक हमारा है, नेक्स्ट टॉपिक है गवर्नर, गवर्नर जनरल और वाइसराय। इसमें थोड़े ज़्यादा क्वेश्चन रहेंगे और आपको हंड्रेड परसेंट BPSC का रिजल्ट होगा। बिहार एसएससी की तैयारी करते हैं या किसी जी के जी एस के मामले में तैयारी करते हैं उसमें तो हंड्रेड परसेंट होगा। और बीपीएससी वाले तो पक्का पढ़ लीजिएगा क्योंकि एनसीईआरटी आधारित ही प्रश्न पूछते हैं, पलट के उलट के देख लीजिए। पेपर कितना भी आया है, सब सिक्स से ट्वेल्व पेपर से आया है और महेश बर्नवाल का बुक से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन लड़ा है, ये मैं लिख के दिखा सकता हूँ। मैं जब प्रीवियस ईयर बीपीएससी का पढ़ाऊँगा, ऐसे चल रहा है, एक वीडियो हो चुका है, आप उसे लाइव और लाइक।